बोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की क्वीन कही जाने वाली प्रियंका पंडित ने ले लिया है बड़ा फैसला जी हाँ अब प्रियंका पंडित फिल्मों में नजर नहीं आएंगी अब वो कोई फिल्म की शूटिंग नहीं करने वाली है आजकल उनको सिर्फ बिजनेस करने का भूत सवार है लोगों का मानना है कि भोजपुरी फिल्मों में काम न मिलने के कारण वो बहुत परिशान सी हो गई थी इसलिए वो एक बड़ा फैसला लेकर आजकल गुजरात में धाबा खोल चुकी है घर चलाने के लिए जिस ढाबे का नाम है प्रीती नाश्ता वाली यहाँ पर हर जगे का नाश्ता उपलब्ध है जैसे चाय, पूरी, जलेबी, कचोडी, आदी वो भी सस्ते दामों में प्रियंका का कहना है कि कोई भी धन्दा छोटा या बड़ा नहीं होता, जो मन लगा कर अपना काम करता है उसको एक दिन जरूर सफलता मिलती है आप लोगों को शायद विश्वास नहीं हो रहा होगा कि ऐसा नहीं है, लेकिन दरसल ये मामला पूरी तरह से फिल्मी है प्रियंका आजकल गुजरात में अपनी आने वाली भोजपुरी फिल्म राधे की शूटिंग कर रही है, जिसमें उनका किरदार धाबे वाली का है इस फिल्म में भोजपुरी सुपरस्टार रवी किशन के साथ प्रियंका पंडेत अभिनय करते हुई नजर आएंगी प्रियंका को रवी किशन के साथ काम करके बहुत अच्छा लग रहा है और उनका कहना है कि रवी किशन एक अच्छे कलाकार है, साथ चाथ एक अच्छे इंसान भी है, जो हमेशा सुख और दुख में साथ देते हैं फिल्म राधे में रवी किशन के साथ रुमायन्स करती हुई नज़र आएंगी प्रियंका फिल्म के गानों पर गुजरात में बहुत ज़्यादा कर्मी होने के कारण शूटिंग करने में काफी परिशानी भी हुई पर सारी परिशानियों को भूल कर फिल्म के सबी का लाकार अपना काम इमानदारी से कर रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूजरूम के लिए अभिलाज की रिपोर्ट